बढ़ते हैं आगे। Delhi में कोरोना संक्रमण के मामलों में कमी आने के बाद Delhi वासियों को धीरे धीरे Lockdown में राहत मिल रही है। इसी कड़ी में Delhi के सीएम arvind kejriwal ने रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए धीरे धीरे एक्टिविटी शुरू की जा रही है। अब सोमवार से हर दिन मॉल्स और बाजार पूरी तरह से खुल सकेंगे, लेकिन सुबह 10 बजे से रात 8 बजे तक। वहीं रेस्टोरेंट्स को भी 50% सिटिंग कैपेसिटी के साथ खोलने की इजाजत दे दी गई है। वहीं सरकारी दफ्तर में 100% अधिकारी और बाकी कर्मचारी 50% क्षमता के साथ काम करेंगे। साथ ही प्राइवेट ऑफिस में 50% कैपेसिटी के साथ 9 से 5 बजे तक काम करेंगे। हालांकि सारे स्कूल्स, कॉलेजेस, कोचिंग इंस्टीट्यूट अभी भी बंद रहेंगे। सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक गतिविधियों पर रोक रहेगी। Gym, public park, garden, yoga institute सब बंद रहेंगे।
सरकारी दफ्तर जो पिछले हफ्ते स्थिति थी वही कि ग्रुप ए ऑफिसर्स 100% अटेंडेंस और बाकी सबकी 50% अटेंडेंस, लेकिन जो एसेंशियल एक्टिविटीज़ है जैसे अस्पताल हैं, दूसरी पुलिस है, ये वो सब 100% वो पूरी तरह से चालू रहेंगी। प्राइवेट ऑफिसर्स जितने हैं वो 50% कैपेसिटी पे काम करेंगे, 10 बजे से 9 बजे से 5 बजे तक काम करेंगे और कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा वर्क फ्रॉम होम की। जितने मार्केट्स हैं, मार्केट कॉम्प्लेक्स हैं, मॉल्स हैं, वो अब पिछले हफ्ते ऑड इवन था, आ, कल से पूरी तरह से सारी दुकानें खुल सकती हैं 10 बजे, लेकिन 10 बजे से 8 बजे तक शाम को। और जो रेस्टोरेंट हैं वो 50% सीटिंग कैपेसिटी पे काम करेंगे।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.